Hello friends, JMK education tube में आपका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट आकांक्षा नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम सामाजिक विज्ञान की अगली पाठ्य योजना बनाएंगे, यानी कि पाठ्य योजना क्रमांक तिरपन बनाएंगे। अभी तक हम सामाजिक विज्ञान की बावन पाठ्य योजना बना चुके हैं। उम्मीद है आपने देखी होंगी और उन्हें पसंद किया होगा। और यदि अभी तक नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसे खोलिए, वहाँ पर भी आपको विभिन्न सब्जेक्टों की प्लेलिस्ट मिलेगी, आप उसे खोल कर भी देख सकते हैं। और उसके बाद भी यदि आप नहीं देख पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको उसकी लिंक दे दूंगी तो आप उसको देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ्य योजना बनाना। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल के न्यू व्यूअर्स हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। आपको कक्षा में जब आप प्रेजेंटेशन करने जाते हैं तो इस तरीके से, जैसे हमने कॉपी में बनाया है, इसी तरीके से आपको ब्लैक बोर्ड पर भी आपके पाठ्य योजना के बारे में लिखना होता है और क्रमांक डालना होता है, जिससे आपके पर्यवेक्षक को पता चल सके और आपका अवलोकनकर्ता जो सहपाठी होता है उसको पता चल सके कि आपकी पाठ्य योजना किस विषय में है, आपका नाम क्या है और ये सारी सामान्य जानकारी उनको पता चल सके। तो आपने सबसे पहले क्रमांक डाल दिया, जिस तरह कॉपी में लिखा उसी तरह आपको ब्लैक बोर्ड पर डालना है और उसके बाद इस तरीके से ब्लैक बोर्ड फिलिंग बनानी है। जो आप कॉपी में बनाते हैं वहाँ ब्लैक बोर्ड पर भी बनाना है। फिर जो हमारे अगले जो पॉइंट होते हैं, सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य, ये हम सिर्फ कॉपी में लिखते हैं। ये हमारा उद्देश्य क्या है बच्चों को टॉपिक पढ़ाने के, ये सब होते हैं, लेकिन ये आपको वहाँ पे ब्लैक बोर्ड पर भी बनाना होता है। सबसे पहले आपको डालना है आपका नाम, जैसे मैंने अपना नाम लिखा है। अध्यापक हैं तो लिखेंगे छात्र अध्यापक का नाम, अध्यापिका हैं तो लिखेंगे छात्र अध्यापिका का नाम। विद्यालय के नाम में जहाँ भी आपको प्रैक्टिस टीचिंग के लिए भेजा जाएगा उस विद्यालय का नाम आपको लिखना है। जैसे हम जेएमके पे आपको lesson plan प्रेजेंट कर रहे हैं तो हमने जेएमके डाल दिया। ऐसे ही आप जहाँ भी प्रेजेंटेशन करेंगे वहाँ का नाम आपको डालना है। हो सकता है आपके महाविद्यालय में आपको प्रैक्टिस टीचिंग कराई जाए तो आपको अपने महाविद्यालय का नाम लिखना है। कक्षा हमारी छः का प्रकरण है, विषय है सामाजिक विज्ञान, उप विषय है इतिहास। दिनांक जब आप प्रेजेंटेशन करें, समय जितने भी मिनट का पीरियड लगता हो, कहीं पे चालीस मिनट का लगता है, कहीं पैंतीस मिनट का, तो वो आपको डालना है। फिर उसके बाद आता है कालांश, तो कालांश में जब भी जिस पीरियड में आप पढ़ाएंगे वो पीरियड आपको पता ही होगा, तो आप वो पीरियड यहाँ पे डाल देंगे। फिर आता है प्रकरण। प्रकरण है हमारा अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया, ये हमारा टॉपिक है। लेकिन टॉपिक हम तब डालते हैं जब हम उद्देश्य कथन बोलते हैं, यानी कि हम बच्चों से कहेंगे कि बच्चों आज हम अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया के बारे में अध्ययन करेंगे। उसी सा, के साथ जब हम उद्देश्य कथन बोलते हैं तब हमको प्रकरण डालना है। तब तक हमारी ये ब्लैक बोर्ड जो फिलेंगे बाकी सब फिल रहेगी, लेकिन ये हमारा पॉइंट ब्लैंक रहेगा। अब आते हैं पाठ्य योजना के पहले पॉइंट पे, जो कि है सामान्य उद्देश्य। मैंने यहाँ पूर्वानुसार लिखा है क्योंकि सामाजिक विज्ञान में इतिहास पढ़ाने के सभी पाठ्य योजना के सामान्य उद्देश्य एक समान होते हैं, तो आप प्रीवियस पाठ्य योजना से देखकर लिख सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप या फेसबुक ग्रुप या पेज को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर भी आपको सामान्य उद्देश्य मिल जाएंगे।
फिर आता है विशिष्ट उद्देश्य जो आपके टॉपिक से रिलेटेड होता है, यानी जो भी टॉपिक आप पढ़ा रहे हैं वो बच्चों को क्यों पढ़ाना है। तो हमारा पहला विशिष्ट उद्देश्य है विद्यार्थी अशोक सम्राट के बारे में जान पाएंगे। दूसरा है मौर्य वंश, कलिंग युद्ध, अशोक का धम्म, मौर्य समाज आदि के बारे में जानकारी प्रदान करना, यानी इन सब के बारे में वो जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। फिर उसके बाद आता है शिक्षण सहायक सामग्री, यानी हम जो कक्षा में प्रेजेंटेशन को रोचक बनाने के लिए कुछ टीएलएम यूज़ करते हैं, शिक्षक सहायक सामग्री या आवश्यक सामग्री, दोनों पॉइंट को भी आप अलग अलग लिख सकते हैं या मर्ज भी लिख सकते हैं। तो वो आपको यहाँ मेंशन करनी है। तो यहाँ पे आप चौक, डस्टर, चार्ट, संकेतक, लपेट, श्यामपट्ट आदि का इस्तेमाल करेंगे। फिर आता है शिक्षण विधि। यहाँ पे आप इस तरीके से पॉइंट बनाकर भी लिख सकते हैं या कॉलम भी बना सकते हैं, जहाँ पे आप एक्सप्लेन करेंगे, आपको अर्थ कथन विधि का इस्तेमाल आप कर रहे होते हैं। जहाँ आप प्रश्नोत्तर पूछ रहे हैं तो आप प्रदर्शन प्रश्नोत्तर विधि का इस्तेमाल कर रहे हैं, बता रहे हैं, व्याख्या कर रहे हैं, किसी चीज़ को डिटेल में बता रहे हैं तो व्याख्या विधि हुई, और यदि आप चार्ट को एक्सप्लेन कर रहे हैं या मॉडल दिखा रहे हैं तो वो प्रदर्शन विधि हुई। तो ये सारी विधियाँ का हम पाठ्य योजना में इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद आता है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान के अकॉर्डिंग ही हमारे इंट्रोडक्शन क्वेश्चन यानी प्रस्तावना प्रश्न होते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे पूर्व ज्ञान है बच्चों का वो ये है कि विद्यार्थी सम्राट, राज्य एवं वंश आदि शब्दों से परिचित हैं और जानकारी रखते हैं सामान्य। यहाँ पे आप ये भी कर सकते हैं, लिख सकते हैं कि वो शेर, चीता, तेंदुआ इसके बारे में जानते हैं, राष्ट्रीय पशु पक्षी के बारे में जानते हैं, तो थोड़ा बहुत वो जानकारी रखते हैं हमारे टॉपिक से रिलेटेड। उसके बाद आता है प्रस्तावना। प्रस्तावना में आपको इस तरीके से कॉलम बनाने होते हैं। कॉलम बनाने में आप क्रमांक का कॉलम, छात्र अध्यापिका व्यवहार और विद्यार्थी व्यवहार का कॉलम बनाइए। यहाँ आप, आप उनसे पूछेंगे कुछ जंगली जानवरों के नाम बताइए, तो शेर, चीता आदि वो बताएंगे, लोमड़ी, हिरण, बाघ। आप अगला प्रश्न करेंगे कि बाघ किस देश का राष्ट्रीय पशु है, तो बच्चे बताएंगे भारत। फिर आप यहाँ पे अगला प्रश्न करेंगे कि नोटबंदी के बाद कौन कौन से नए नोट आए हैं, तो ये जानकारी भी आप पूर्व ज्ञान में लिख सकते हैं कि बच्चों को नए नोट के बारे में जानकारी है और वो जानते हैं। फिर उसके बाद आप अगला प्रश्न करेंगे कि दो सौ रुपये के नोट पर जो चार सिंह का चिन्ह है उसे क्या कहते हैं, तो अशोक स्तंभ। यहाँ पे नो अकेला लिख दिया मैंने, नोट। फिर उसके बाद अगला प्रश्न है अशोक स्तंभ किसने बनवाया, तो ये समस्यात्मक प्रश्न हो गया। तो यहाँ से ही हम उद्देश्य कथन बोलेंगे कि बच्चों आज हम अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया का अध्ययन करेंगे और जानेंगे कि अशोक स्तंभ अशोक ने कैसे बनवाया, कब बनवाया। इस तरीके से आप बोल सकते हैं रोचक तरीके से अपना उद्देश्य कथन। उसके बाद आता है प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आपको कॉलम बनाने होते हैं, शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका व्यवहार, विद्यार्थी व्यवहार और श्यामपट्ट कार्य। पहला आपका शिक्षण बिंदु है मौर्य साम्राज्य।
यहाँ पे आप उनको उसके बारे में बताएँगे कथन के माध्यम से। तो यहाँ हमने लिखा है छात्र अध्यापिका कथन। मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा साम्राज्य था। इस साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र व प्रांत थे। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। आप जो भी आपका शिक्षण बिंदु होगा वो ब्लैक बोर्ड पर भी डालते जाएँगे और प्रमुख चीज़ें लिखते जाएँगे। बौद्ध प्रश्न करेंगे कि मौर्य साम्राज्य कैसा साम्राज्य था, तो बहुत बड़ा साम्राज्य था, हमने उनको बताया है, तो वो आंसर दे पाएँगे। उसके बाद हम मौर्य वंश के बारे में बताएँगे कि यहाँ पर तीन प्रमुख शासक हुए, चंद्रगुप्त, उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक। इनको हम ब्लैक बोर्ड पर भी लिख देंगे इस तरीके से, विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे एक प्रश्न कर सकते हैं बौद्ध कि कौन से प्रमुख सम्राट हुए। अगला हम शिक्षण बिंदु एक्सप्लेन करेंगे। अशोक एक अनोखा सम्राट, जो कि हमारा शिक्षण बिंदु है। हम थोड़ी सी उसकी पृष्ठभूमि बताने के लिए ये चीज़ें बताते हैं। अब हमारा जो मेन पॉइंट है वो आ गया है कि अशोक मौर्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। वह ऐस, ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेख द्वारा जनता को अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख प्राकृत भाषा व देवनागरी लिपि में हैं। और ये यहाँ पे बच्चे ध्यानपूर्वक सुनेंगे और ये चीज़ें आप कुछ इधर से जो प्रमुख बिंदुएँ हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे उनके अभिलेख प्राकृत व देवनागरी लिपि में थे तो आपने यहाँ लिख दिया इस तरीके से। फिर बौद्ध प्रश्न कर लेंगे कि मौर्य वंश का प्रसिद्ध शासक कौन था, बच्चे आंसर देंगे। आपको ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना है और छात्र अध्याप विद्यार्थी व्यवहार में भी लिखना है। फिर आप अगला प्रश्न करेंगे कि अशोक के ज़्यादातर अभिलेख किस भाषा में थे, तो बच्चे आंसर देंगे, आपको वो ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना है जिससे अन्य बच्चों को भी आए। अगला पॉइंट है हमारा अशोक का साम्राज्य। साम्राज्य के बारे में आप बताएँगे, विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। आप बताएँगे कि अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। चाणक्य या कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति थे जिन्होंने चंद्रगुप्त की सहायता की। साम्राज्य में बहुत से बड़े नगर थे। साम्राज्य के अलग-अलग इलाकों में भिन्न-भिन्न भाषाएँ बोलते थे। वे लोग ज़्यादा अलग-अलग प्रकार के भोजन करते थे। शायद सॉरी वे लोग शायद अलग अलग प्रकार के भोजन करते थे, यहाँ तक कि अलग अलग किस्म की पोशाकें पहनते थे। तो ये वहाँ की जो नागरिक जो बुक्स मिली होंगी पुरानी, उनमें लिखा होगा, जैसे चंद्रगुप्त के जो गुरु थे कौटिल्य चाणक्य, उन्होंने भी लिखा है, उन्होंने इन समय के शासन का वर्णन किया है। तो उस पर अलग अलग पोशाकों के बारे में और भोजन के बारे में जानकारी है। फिर आता है बौद्ध प्रश्न, और अब अशोक के बारे में जानकारी उसकी शिला से भी मिलती है, आपको ये भी बच्चों को बताना है। यहाँ पे बौद्ध प्रश्न में आप पूछेंगे मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, बच्चे आंसर देंगे और आपको आंसर ब्लैक बोर्ड पर भी लिखना है। अगला प्रश्न करेंगे कि चंद्रगुप्त की सहायता किसने की थी, तो कौटिल्य ने की थी। फिर हमारा अगला पॉइंट है कलिंग युद्ध। कलिंग युद्ध के बारे में बच्चों को एक्सप्लेन करेंगे कि कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जीतने जितनी हिंसा और खून खराबा देख कर युद्ध में उसका हृदय परिवर्तन हो गया था और उसने युद्ध को छोड़ने का निर्णय लिया था। तो ये सब आप बच्चों को यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, फिर बौद्ध प्रश्न करेंगे। यहाँ पे बच्चे जब आप एक्सप्लेन कर रहे हैं ध्यानपूर्वक सुनेंगे। आप यहाँ पे कलिंग युद्ध के बारे में थोड़ा सा ब्लैक बोर्ड पर भी लिख सकते हैं। फिर आप पूछेंगे उनसे बौद्ध प्रश्न की कलिंग किसका प्राचीन नाम है, तो वो बताएंगे उड़ीसा का। अगला पॉइंट आप एक्सप्लेन करेंगे अशोक का धम्म की अशोक ने साम्राज्य अलग अलग धर्मों, अशोक का जो साम्राज्य था उसमें अलग अलग धर्मों को मानने वाले लोग रहते थे, लेकिन अशोक ने सभी धर्मों को समान आदर दिया। अशोक ने धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। अशोक बुद्ध के उपास के उपदेशों से भी प्रेरित थे। अशोक ने अपने संदेशों को कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवाया। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक समझेंगे। आप कुछ प्रमुख बिंदु ब्लैक बोर्ड पर भी लिख सकते हैं। बौद्ध प्रश्न करेंगे, अशोक किस के उपदेश से प्रभावित थे, तो बुद्ध के। अशोक ने अपने संदेश किन पर खुदवाए, तो शिलाओं पर और स्तंभों पर। फिर आता है अगला पॉइंट मूल्यांकन प्रश्न कि मौर्य वंश के कौन से तीन महत्वपूर्ण शासक थे हुए। अगला प्रश्न है अशोक किस वंश का प्रसिद्ध शासक था। अशोक ने साम्राज्य की स्थापना, अशोक के साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, या मौर्य साम्राज्य की भी पूछ सकते हैं आप उनसे। अशोक ने कभी युद्ध न लड़ने का निर्णय क्यों लिया। यहाँ पे यदि आप श्यामपट्ट का कार्य का कॉलम नहीं बनाते हैं तो आप श्यामपट्ट प्रारूप लगा सकते हैं। उसके लिए आप ब्लैक कार्ड शीट का इस्तेमाल करें, उसको ब्लैक बोर्ड आकार में काटें और उस पर ब्लैक बोर्ड फिलिंग जो हम शुरू में लिखते हैं वो लिख दें और कुछ प्रमुख शिक्षण बिंदु लिख दें। यदि आप श्यामपट्ट प्रारूप कैसा बना बनता है ये देखना चाहते हैं तो प्रीवियस वीडियो देख लेंगे, इसमें मैं लगाना भूल गई हूँ, तो आपको वहाँ से समझ में आ जाएगा। बाकी यदि आप कॉलम बनाते हैं तो ज़रूरी नहीं होता है कि लगाएं। उसके बाद आता है गृह कार्य, यानी आप बच्चों को होमवर्क देंगे कि अशोक के धम्म की क्या विशेषता थी। उसके बाद आता है पर्यवेक्षक टिप्पणी, यानी आपका जो भी पर्यवेक्षक होगा यहाँ पे टिप्पणी देकर बताएगा कि पाठ का प्रस्तुतिकरण कैसा था, अच्छा था, बुरा था, क्या सुधार की आवश्यकता है, यानी lesson plan से रिलेटेड उन गुड पॉइंट, बैड पॉइंट और उनके सजेशन। उसके बाद आता है हस्ताक्षर का कॉलम, आपके हस्ताक्षर, पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर। यहाँ पे हमारा वीडियो समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए। यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। धन्यवाद। जय हिंद।